दोस्तों अनग लोग कीचन में हम ग्रीन चने जो हरे चने आते हैं विंटर में उसकी सब्ची बना रहे हैं मैंने चने को नमक के साथ में तीन सीची से बोईल कर लिया है कुकर में और यहां पे मैंने ग्रेवी के लिए एक टमाटर, दो प्याज, चाटपांक लसुन, अद्रक मिर्ची ग्रीन उसका में ग्रेवी बना रहे हूं उसको मिक्सी में पिसके मेरे साथ बने रहे हैं रहे हैं हम ग्रीन चने की लिज़दार विंटर स्पेशल वांगी बना रहे हैं सब्जी बना रहे हैं तो यहां पे हम टमाटर, अद्रक, लसुन, ग्रीन चिली का पेश्ट बनाइगे, कुकर में मैंने 3 टेबल स्पून ओयल डाला है। उसमें राई और हींग और राई फ्लेटर करने के बाद हम उसमें हलदी डाल एमारी gravy डालाएगे। दोस्तों हमारा ओयल गरम हो गया है मैं उसमें राय और हिंग डाल रहे हूँ और यह जो पांच चीट थी उसकी मैंने मिक्से में पिसके ग्रेवी बनाई टमाटर, ओनियन, गार्लिक, लसुन और अध्रक टमाटर, ओनियन, गार्लिक, ग्रिन चिल्ली और लसुन चाल पहरे हे पांच सिंट राभुरे कौरे गार्या है। अब मैं ध्री यह इंग डाल पांच पर करें। भी दाल में अब प्रॉड़ी यह लड़ी मैंने आप ग्रेवी डालेंगे दोस्तों हमारी नियम्यड़ी बगारदी है जैसे ही राय फे newh हमने उसमें हिंग और हल्दी डालके हमारी जो टमाटर प्याज और लसुन अद्रक मिर्ची जो ग्रेवी थी वो डाली है उसको थोड़ा पकने देंगे मसाले सब डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर दन्या पाउडर थोड़ी हल्दी डालके नमक स्वादनुसा डालके हम उसको ग्रेवी को थोड़ा तेल में पक्ने दिया, हमने सब सुख्य मसाले डाल दिये हैboom, दूस्दोन ग्रेवी टेल चूडेगी हम हमारे बोस्थ assists भू सबने B सब मसाला ले लिया और थोड़ा बटर डाला है में कभी कभी कोई ग्रेवी वाली सब्जी में एक चमक बटर भी डालती हुँ जिससे वह अच्छा टेश्ट देता है अब जैसे ही हमारी ग्रेवी पक जाएंगी हम बॉल किये हुए चने डालेंगे और फिर पा ग्लास पानी डालके हम एक सिटी बजाएंगे दोस्तों हमारी ग्रेवी पकने को आई है और हम चने डालके आदा ग्लास पानी डालके हम दो सिटी कुकर में बजाएंगे अनगलो की चन से हम हरे चने की सबजी बना रहे हैं दोस्तों उसके लिए मैंने ग्रेवी बनाई है और चने को मैंने पहले नमक डाल के बोल किया था और अब यह चने हम ग्रेवी में डालेंगे दोस्तो ग्रेवी ने तेल छोड़ दिया है और हम हमारे ग्रीन चने डाल रहे हैं आधा ग्लास पानी डाल के हम कुकर में दो सीटी बजाएंगे हमने चने पहले बोईल किया हुआ है इसलिए ज्यादा पानी नहीं डालेंगे और दो सीटी बजाएंगे मेरे साथ बने रहे हैं दोस्तो हरे चने की सबजी हम बना रहे हैं मैंने लगबग आधा ग्लास पानी डाला है और अब हम कुकर बन करके दो सीटी बजाएंगे और केस को बन करेंगे दोस्तों यह हरे चने की सबजी तयार है दिखने में कितनी बढ़िया दिख रही है तो स्वाद में कितनी अच्छी होगी दोस्तों आजाएं खाते हैं गरंगरंग रोटी के साथ या पराटे के साथ खासकते हूं आपको दिखाते हूं में यह हमारे ग्रीन चने की सबजी दोस्तों हमारे हरे चने की सबजी पपीता का खमार गूड और रोटी आजे हैं दोस्तों खाते हैं अच्छी है अच्छी है अच्छी है अच्छी जी आपको आफसेशन दिरेक्टर आउच्छी दोस्तों है गुजाच्छी हाई है